वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to R O A R O by study for civil services. Myself Alka Pandey. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं प्राचीन भारत का इतिहास और आज हम लोग देखेंगे कुषाण वंश के बारे में। कुषाण वंश की बात करें तो इनसे पहले पाथियाई आए थे, उसके बाद कुषाण आए थे। इनको यूची या तोखरी भी कहा जाता है और कुषाणों को ही भारतीय साहित्य में ऋषिक भी कहा गया है। ठीक है, ये तुषार प्रदेश से आए थे इसलिए इनको तुषार भी कहा जाता है। तो इसलिए ये देख लिया कुषाणों के कई नाम, यूची, तोखरी, ऋषिक या और या फिर तुषार प्रदेश से आने के कारण इनको तुषार भी कहा गया है। तोखरी भाषा का ये प्रयोग करते थे, इसलिए कुषाणों को स्ट्रोबो ने तोखारय कहा है। ठीक है, इनके कई नाम हैं। एक तो इनकी एक तो ये तुषार प्रदेश से आए थे इसलिए इनको तुषार कह दिया गया। दूसरा ये तोखरी भाषा का प्रयोग करते थे इसलिए इनको तोखारय बोला स्ट्रेबो ने। मियाओस प्राचीनतम कुषाण शासक था जिसका उल्लेख सिक्कों पर हुआ है। ठीक है, मियाओस या फिर हेराओस, मीरा मियाओस या फिर हेराओस ये प्राचीनतम कुषाण शासक था जिसका उल्लेख सिक्कों पर हुआ है। इसके बारे में और आगे जानें तो कुषाण साम्राज्य के विस्तार के आधार पर उसे सेंट्रल एशियन एम्पायर तथा प्रथम अंतर्राष्ट्रीय साम्राज्य की संज्ञा दी जाती है। जो कुषाणों का विस्तार था जिसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, इसके वृहद विस्तार के कारण इनको सेंट्रल एशियन एम्पायर और प्रथम अंतर्राष्ट्रीय साम्राज्य की संज्ञा दी जाती है। इसका उद्गम मध्य एशिया है और मध्य एशिया में पश्चिम चीन के यूची जाति के थे। ठीक है, अभी पहले हम लोगों ने देखा कि इनको यूची या तोखरी कहा जाता है, तो इनका उद्गम मध्य एशिया का था और पश्चिम चीन के यूची जाति के थे। कुषाणों ने सबसे पहले बैक्ट्रिया या फिर उत्तरी अफगान पर कब्जा किया था, जहां से उन्होंने शकों को विस्थापित किया, क्रमशः गंधार को कब्जे में लिया और इन क्षेत्रों से यूनानियों तथा पार्थियनों के शासन प्रभुत्व के शासन प्रभुत्व स्थापित कर लिया। इनका साम्राज्य अक्सस से लेकर के गंगा नदी और मध्य एशिया में खुरासन से लेकर उत्तर प्रदेश के वाराणसी तक विस्तृत था। ठीक है, देख सकते हैं आप, अक्सस से लेकर के पूरा गंगा नदी और मध्य एशिया से लेकर के पूरा उत्तर प्रदेश के वाराणसी तक, इसीलिए इनको सेंट्रल एशियन एम्पायर की संज्ञा दी गई थी, इसीलिए इनको प्रथम अंतर्राष्ट्रीय साम्राज्य की संज्ञा दी गई थी। इसके दो राजवंश हैं जो कि एक साथ नहीं, एक के बाद फिर दूसरा आया। पहला राजवंश की अगर बात करें तो कडफिस, कडफिस नामक सरदारों के घराने के द्वारा इसको स्थापित किया गया था, जिसमें दो राजा हुए, एक तो पहला कडफिस प्रथम था जिसने हिंदू कुश के दक्षिण में सिक्के चलाए थे। उसने रोमन सिक्कों की नकल करके तांबे के सिक्के ढलवाए। दूसरा था कडफिस द्वितीय, ठीक है, इसने क्या था, इसने बड़ी संख्या में स्वर्ण मुद्राएं जारी की और अपना राज्य सिंधु नदी के पूरब में फैलाया। ठीक है, ये तो इजी हो गया। दो राजवंश आए कुषाण वंश में। पहले राजवंश की अगर बात करें तो कडफिस नामक सरदार के घराने के द्वारा किया गया। कडफिस प्रथम ने क्या किया था, हिंदू कुश के दक्षिण में सिक्के चलवाए थे और रोमन सिक्कों की कॉपी करके तांबे के सिक्के चलाए। दूसरे कडफिस द्वितीय थे, बड़ी संख्या में स्वर्ण मुद्राएं इन्होंने जारी की और अपने, अपने राज्य सिंधु नदी के पूरब में फैलाया अपना राज्य। फिर इसके बाद था कनिष्क, ठीक है, और इसने क्या किया, ये उत्तरी भारत और निम्न सिंधु घाटी में अपना प्रभुत्व फैलाया। आरंभिक कुषाण राजाओं की बड़ी संख्या में स्वर्ण मुद्राएं चलाई। आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में और देखते हैं डिटेल में। चलिए फिर इसमें देख लेते हैं कुजूल कदफिसेस या फिर कदफिसेस प्रथम के बारे में। तो कुजूल खत कदफिसेस जो थे ये यूची जनजाति, ठीक है, इसके पांच कुलों को मिलाया गया और इस, इन्होंने मिला लिया और संयुक्त कुषाण साम्राज्य की नींव रखी। यूची जनजाति समझ में आ रहा है ना, जो चीन के टाइम में यूची लोग थे और यूची के नाम से ही कुषाणों को भी जाना जाता है। कुजूल कदफिसेज ने धर्मादृढ़ो सचा धर्म थिडा की उपाधि भी अपनाई और इनके इसके सिक्कों पर अंतिम यूनान यूनानी राजा हर्मियस की आकृति है। कुजूल ने जिबिन, जिबिन यानी कश्मीर, कश्मीर, काबुल और कांधार को जीत करके महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। महाराजा धीराज की उपाधि जब हम लोग इतिहास पढ़ेंगे तो ऐसी उपाधि बहुत ढेर सारे लोगों के पास है। उसमें आप ये याद रखिएगा कि कुषाण साम्राज्य के जो कुजूल कदफिसेस थे इनके पास भी महाराजा धीराज की उपाधि थी। इन्होंने तांबे के सिक्के ढलवाए और ऐसा माना जाता है कि अपने व्यापार को सुगम बनाने के लिए रोमन और प्रकार के सिक्कों की नकल की। हमने पहले भी पढ़ा था कि जो कदफिसेज ये थे, इन्होंने क्या किया था, रोमन सिक्कों की नकल की थी और उसी तरह के तांबे के सिक्के चलाए थे। और इसके सिक्के हिंदू कुश के दक्षिण से प्राप्त हुए हैं। उसके सिक्के बौद्ध धर्म के संपर्क को भी लक्षित करते हैं। अब वहीं बात करें हम लोग विम कदफिसेज की यानी कदफिसेज द्वितीय की, तो इसको कुषाण वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। ये कदफिसेज का प्रथम का पुत्र था और इसने बड़ी संख्या में सोने के सिक्के जारी किए। विम कदफिसेज शिव का परम भक्त था और स्वयं को महेश्वरा इसने घोषित किया था। इसके सभी सिक्कों पर जो कि तांबे और सिक्के दोनों के थे, इसमें शिव के त्रिशूल और बैल स्पष्ट चिन्ह हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जो विम कदफिसेज था यानी कदफिसेज का पुत्र कदफिसेज द्वितीय, ये शिव का परम भक्त था। फिर सिंधु नदी के पूर्व में कुषाण साम्राज्य का विस्तार करने वाला यह पहला कुषाण शासक था और इसके ही काल में कपिसा मातंग और धर्मरत्न ने चीन जाकर बौद्ध धर्म का प्रचार किया।
विम कदफिसेज अंतिम कुषाण शासक था जिसने सिक्कों पर द्विभाषा एवं द्विलिपि यानी खरोष्ठी और यूनानी दोनों का प्रयोग किया। ठीक है, ये अंतिम ऐसा कुषाण शासक था जिसके सिक्कों पर खरोष्ठी और यूनानी दोनों भाषाओं, दोनों लिपियों का प्रयोग किया जाता था। और कुषाण शासकों में सर्वप्रथम इसी ने भारत में स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किया था। स्वर्ण मुद्रा की जब भी बात आएगी भारत के कंटेक्स्ट में, भारत के संदर्भ में, तो विम कदफिसेज यानी कदफिसेज द्वितीय ने इसका प्रचलन किया था। फिर आगे बढ़ते हैं, कनिष्क के बारे में अगर पढ़ें तो कनिष्क का जो समय था वो था अठहत्तर ईसा पूर्व से लेकर के एक सौ एक ईसा ईस्वी, सॉरी ईसा पूर्व नहीं, अठहत्तर ईस्वी से लेकर के एक सौ एक ईस्वी। यह कुषाण वंश का महानतम शासक था। इसने कुल तेईस वर्ष तक राज्य किया था और अठहत्तर ईस्वी में ये इसने एक संवत चलाया जो कि शक संवत कहलाता है। ठीक है, कनिष्क के काल में सतहत्तर ईस्वी में एक संवत संवत चलाया गया जिसको शक संवत कहा जाता है। ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। विक्रम संवत का शक संवत और ये ईसाई कैलेंडर वाला और इस्लामिक कैलेंडर वाला, याद रखिएगा, जो कि भारत सरकार के प्रयोग में लाया जाता है, आज तक हम उसका प्रयोग कर रहे हैं। उन्होंने वसुमित्र की अध्यक्षता में कुंडलवन जम्मू कश्मीर श्रीनगर के पास चौथी बौद्ध परिषद का आयोजन किया। जो चारों बौद्ध परिषद हैं, जो आपकी पाटलिपुत्र, राज राजगृह, इन सब में हुई थी, जो चौथे नंबर वाली थी, आखिरी वाली, वो वसुमित्र की अध्यक्षता में कुंडलवन जो कि जम्मू कश्मीर श्रीनगर के पास है, कनिष्क के कार्यकाल में हुई थी। ये बौद्ध धर्म का महान संरक्षक था। इसके परिसर में दो बौद्ध स्कूल, हीनयान, महायान, जो बौद्ध धर्म था इसी परिषद में, जो चौथी वाली बौद्ध परिषद हुई थी, इसमें ही बौद्ध धर्म जो है वो दो पार्ट में, दो स्कूलों में विभाजित हो गया, जो कि एक, एक शाखा कहलाई हीनयान, दूसरी शाखा कहलाई इसकी महायान। कनिष्क के उत्तराधिकारी लोग पश्चिमोत्तर भारत पर लगभग 230 ईस्वी तक राज्य करते रहे और इसमें से कुछ ने शुद्ध भारतीय नाम धारण कर लिया, जिसमें से एक थे वासुदेव। ठीक है, कनिष्क देवपुत्र की, इन्होंने देवपुत्र की उपाधि ग्रहण की। कुछ सिक्कों पर नुकीली टोपी पहनते हुए इनको दर्शाया भी गया है। कनिष्क को द्वितीय अशोक कहा जाता था, ये भी इम्पोर्टेंट है। कनिष्क ही थे जिनको द्वितीय अशोक कहा जाता है। और कनिष्क की शैल प्रतिमाएं सुर्ख कोटल अफगानिस्तान और माट मथुरा से प्राप्त हुई हैं। ठीक है, इम्पोर्टेंट है ये। ठीक है, कनिष्क की शैल प्रतिमाएं जो हैं सुर्ख कोटल जो कि अफगानिस्तान में है और माट जो कि मथुरा में है, यहाँ से प्राप्त हुई हैं। और इन्हीं के सिक्कों पर पहली बार प्रभा मंडल युक्त खड़ी मुद्रा में बुद्ध की आकृति मिली है। चरक जो थे, चरक की अगर बात की जाए तो ये कनिष्क के ही राज्य वैद्य थे। कनिष्क के राज्य वैद्य थे चरक, और चरक को काय चिकित्सा का प्रणेता और उनकी पुस्तक चरक संहिता को काय काय चिकित्सा का प्राचीनतम ग्रंथ माना जाता है। ठीक है, अश्वघोष की बात करें तो अश्वघोष कनिष्क के दरबार के राजकवि थे। वसुमित्र चौथी बौद्ध संगति के उपाध्यक्ष थे। जो चौथी बौद्ध संगति हुई थी कुंडलवन जम्मू कश्मीर में, ठीक है, और इसमें इसके अध्यक्ष थे वसुमित्र और उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष थे वसुमित्र। और इनका कनिष्क का नाम महायान बौद्ध धर्म के प्रशय प्रचार प्रसार के साथ गंधार शैली के प्रसार से संबद्ध है, ठीक है। भगवान बुद्ध की मूर्तियों का निर्माण का प्रारंभ कनिष्क के काल से ही माना जाता है, ठीक है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, अध्यक्ष थे और भगवान बुद्ध की मूर्तियों का निर्माण कनिष्क के काल से सम, इन्हीं के काल से माना जाता है। कनिष्क की राजधानी की अगर बात करें तो एक थी पुरुषपुर जो कि पेशावर है अब, और दूसरी मथुरा, ठीक है। अभी हम लोगों ने पढ़ा भी था कि कनिष्क की शैल प्रतिमाएं जो हैं, एक तो अफगानिस्तान के सुर्ख कोटल, दूसरा मथुरा के माठ से प्राप्त हुई हैं, ठीक है। राजधानी की भी बात करें तो एक पुरुषपुर थी और दूसरी थी मथुरा। फिर आगे बढ़ते हैं। कनिष्क ने गांधार मथुरा मूर्तिकला विद्यालयों को भी संरक्षण प्रदान किया और मथुरा से कनिष्क की एक योद्धा के रूप में दर्शाती हुई मूर्ति प्राप्त हुई है। उसने मध्य एशिया में प्रसिद्ध सिल्क रूट को भी नियंत्रित किया था और एजी एजिसीलॉस एक यूनानी अभियंता, अभियंता का मतलब क्या होता है, इंजीनियर, जिसके मार्गदर्शन में ऐसा माना जाता है कि पुरुषपुर के महास्तूप का निर्माण भी हुआ था। वसुमित्र एक प्रतिष्ठित दार्शनिक जो कि चौथी बौद्ध संगति हम पढ़े हैं उसके अध्यक्ष थे। ये बौद्ध दर्शन के विश्वकोश महाविभाषा का इन्होंने लेखन किया और कनिष्क के समय नागार्जुन को अक्सर भारतीय आइंस्टाइन कहा जाता है। नागार्जुन भारतीय आइंस्टाइन। वासुदेव द्वितीय कुषाण, अंतिम कुषाण सम्राट था और कनिष्क के तत्काल उत्तराधिकारी वशिष्ठ थे। हुविष्क कनिष्क द्वितीय जिसने कैसर की उपाधि ग्रहण की थी। कनिष्क द्वितीय था जिसको कैसर की उपाधि मिली हुई थी, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट देख लेते हैं कनिष्क के समय में। कनिष्क के अभिलेख, जिसमें सबसे पहले है रबातक अभिलेख। रबातक अभिलेख, यह अभिलेख अफगानिस्तान के सुर्ख कोतल के काफिर का किला नामक पहाड़ी पर स्थित है। चीर स्तूप लेख की बात करें तो मार्शल ने तक्षशिला में चीर स्तूप, स्तूप लेख खोजा था। सुई बिहार लेख की बात करें तो यह कनिष्क के शासनकाल के ग्यारहवें वर्ष का अभिलेख है, इसमें संस्कृत का प्रयोग हुआ है सुई बिहार में। जेद्दा मनिक्याल अभिलेख की बात करें तो पंजाब के अधिकार पर इसकी पुष्टि होती है, यहाँ से पता चलता है। सारनाथ अभिलेख और कौशाम्बी की बात करें तो इसमें बनारस और कौशाम्बी पर अधिकार की पुष्टि होती है। सांची अभिलेख की बात करें तो मध्य प्रदेश पर उसके अधिकार की पुष्टि होती है। और मथुरा लेख की बात करें तो कनिष्क द्वारा निर्गत अंतिम अभिलेख था जिसमें उसने अपने राज्य अभिषेक के तेईसवें वर्ष में इसको जारी किया था। तो ये हमने देख लिया कनिष्क के बारे में कंप्लीट। तो ये वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। आगे हम प्राचीन भारत के इतिहास को अगले वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। ऐसे ही बने रहिए, अपना सपोर्ट देते रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.